अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Anda Curry की एक अलग तरह की रेसिपी। इसे हम बनाएंगे पालक के साथ, बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए देखते हैं मज़ेदार सा Palak Anda Curry कैसे बनता है। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। इसे बनाने के लिए मैं ले ली हूँ छः उबले हुए अंडे, इन्हें छील ली हूँ और अब मैं इन पर कट लगा लूँगी। सभी अंडों पे हमें इस तरह से कट लगा लेना है। इस तरह कट लगा देने से अंडों में अंदर तक मसाला चला जाएगा। तो सभी अंडों में इस तरह से लगा देंगे कट। देखिए तैयार है। इसी तरह मैं सारे अंडों में कट लगा ली हूँ। इन्हें साइड में रखूँगी। और यहाँ मैं ले ली हूँ आधा किलो पालक। इसे पहले अच्छे से धो ली थी और अब मैं इसे बारीक काट ली हूँ। तो ये तैयार है हमारा पालक। हाफ कप दही ले ली हूँ। दही हमारा बिल्कुल भी खट्टा नहीं है, इसे मैं फेंट ली हूँ। इसमें डाल दूँगी दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ले ली हूँ। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला देना है दही में। अच्छे से मिक्स कर दूँगी। यहाँ मिला ली हूँ मैं, हमारा मसाला तैयार है। इसी तरह इसे भी साइड में रखेंगे। अब मैं एक पैन में डाल दूँगी तेल। एक चौथाई कप के करीब मैं तेल ले ली हूँ। तेल हम थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें। एक चौथाई छोटा चम्मच डाल दूँगी इसमें हल्दी। तेल में हल्दी डालने के बाद जब हम इसमें अंडे फ्राई करते हैं तो हमारे अंडे ज़्यादा छिटकते नहीं हैं। तो इस तरह से अंडे डाल दूँगी मैं। अंडों को फ्राई कर लेना है हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं ब्राउन करेंगे, बस हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इस तरह चलाते हुए चम्मच से फ्राई कर लेंगे हर तरफ से। अंडे फ्राई हो चुके हैं, अब मैं इन्हें निकाल लूँगी। तो सारे अंडे निकाल लिए हुए हैं। उसी तेल में अब मैं डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता डाल दूँगी, दो छोटी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का डाल दूँगी। एक लाल मिर्च ले ली हूँ, उसे भी तोड़ के डाल दूँगी। हल्का सा मसालों को भून लेंगे पहले। और अब मैं डालूँगी इसमें दो प्याज मीडियम साइज़ का, जिसे बारीक काट ली हूँ। इसे प्याज को हमें हल्का सा ब्राउन होने तक भून लेना है। तो फ्लेम को हाई रखेंगे और प्याज को चलाते हुए भून लेंगे। यहाँ हमारा प्याज भुन चुका है। अब मैं डालूंगी इसमें दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज के साथ में अदरक लहसुन को भी भून लेंगे। यहाँ अदरक लहसुन भुन चुका है, देख सकते हैं बिल्कुल ब्राउन हो गया है प्याज भी। अब मैं डालूंगी इसमें टमाटर। तो दो मीडियम साइज़ का टमाटर ली हूँ, इसे बारीक काट ली हूँ, इसे भी डाल दूँगी। साथ में नमक डाल दूँगी ताकि हमारा टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो एक बड़ा चम्मच नमक डाल ली हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। मिक्स कर दूँगी। इसे ढककर टमाटर के सॉफ्ट हो जाने तक पका दूँगी।
ये देखिए यहाँ टमाटर हमारा पक गया अच्छे से, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया। अब मैं डालूंगी इसमें जो दही के साथ हमने मसाले मिलाकर रखा हुआ है उसे, सारा मसाला डाल दूंगी। बाउल में थोड़ा सा पानी डालकर उसे भी डाल दूंगी। फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और लो फ्लेम पर चलाते हुए पहले भुनेंगे इसे। यहाँ हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है, तेल भी छोड़ दिया पूरी तरह से। देख सकते हैं कितना बढ़िया भुना है। अब मैं डालूंगी इसमें एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, हाथों से इस तरह से हल्का सा क्रश करके फिर डाल दूंगी। और साथ में डाल दूंगी आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। मिला लेंगे सभी चीज़ों को। अब मैं इसमें पालक डाल दूंगी जो हमने काट के रखा हुआ है। थोड़ा सा डाल के पहले इस तरह से चला देंगे ताकि ये गल जाए उसी में। और मैं बाकी का बचा हुआ पालक भी डाल दूंगी इसी में। इसे पहले हम एक मिनट तक चलाते हुए इसी तरह भुनेंगे। फ्लेम को हाई रखी हूँ, हाई फ्लेम पर इसे चलाते हुए भून ली हूँ। अब मैं इसे ढक दूंगी और ढककर मीडियम फ्लेम पर इसे पका लूँगी। बीच बीच में हम चलाते रहेंगे इसे ताकि तले में लगे ना। ये देखिए लगभग चार मिनट हो चुके हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकते हुए। बीच में दो तीन बार मैं चला ली थी। ये अच्छे से गल गया है। अब मैं इसमें अंडे डाल दूंगी, साथ में डाल दूंगी ग्रेवी के लिए थोड़ा सा पानी। तो यहाँ एक कप के करीब मैं पानी डाली हूँ, बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है, इसे गाढ़ा ही रखेंगे हम। इसे मिक्स कर दूंगी। देख सकते हैं कितना बढ़िया दिख रहा है। तीन हरा मिर्च को इस तरह से काट ली हूँ, इसे डाल दूंगी। अगर आपको तीखा पसंद है तो ही डालें। मिक्स कर दूंगी और इसे ढककर एक से दो मिनट तक और पका लूँगी। अब हमें इसे ज़्यादा देर नहीं पकाना है। और इसे पकते हुए लगभग दो मिनट हो चुका है। हमारा अंडा Palak Curry बनकर तैयार है। अब मैं डाल दूंगी इसमें हरा धनिया, इसे मिक्स कर लूँगी और गैस के फ्लेम को ऑफ कर दूंगी। और अब मैं इसे सर्विंग बाउल में निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है और टेस्ट भी इसका लाजवाब होता है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा।